Our channel global cricket one M. आज जो है अबू धाबी टी टेन में जो मुकाबला होगा BT vs Team abu dhabi के बीच में होगा। अभी दोनों की तरफ से देखा जाएगा, दोनों की तरफ से बॉलिंग भी अच्छा है और दोनों की तरफ से बैटिंग लाइनअप भी अच्छा है। मीन्स की स्टार्टिंग जो उन लोग का बैटिंग लाइनअप है बहुत ही ज़बरदस्त है। अब हम लोग बीटी का देख लेते हैं। बीटी का देखते हैं तो जोनाथन चार्ल्स और हजरतुल्लाह जजई प्रत्येक मैच में बहुत ही शानदार शुरुआत देते हैं, या पहले बैटिंग करें या बाद में बैटिंग करें, दोनों में देखा गया है जोनाथन चार्ल्स और हजरतुल्लाह जजई बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हैं। उसके बाद फर्स्ट डाउन आजकल विल जैक्स को भेजा जा रहा है, वो भी बहुत ही शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं। फाफ डुप्लेसिस जो है थोड़ा सा निचले क्रम पे आते हैं, तो मेरे ख्याल से आप फाफ डुप्लेसिस को किसी भी टीम में मत रखिएगा, क्योंकि बहुत ही निचले क्रम पर बल्लेबाजी करने आते हैं। अगर एक दो विकेट गिरेगा तब उनका बल्लेबाजी आएगा। और ये 20 ओवर का गेम नहीं है कि उसमें हम लोग को फाफ डुप्लेसिस को रखना पड़ेगा, 10 ओवर का गेम है। अगर दो दो ओवर खेल लिए ये तो फिर फाफ डुप्लेसिस को बैटिंग नहीं आएगा, क्योंकि फिर पावर हिटर के रूप में आपको बी हॉल आ जाते हैं, फिर, फिर बी हॉल आ जाते हैं, फिर इसरू उड़ाना। फिर इस, इस टीम में देखा जाएगा तो ऑलराउंडर ज़्यादा है, बॉलर कम है। जैसे ऑलराउंडर में इसरू उड़ाना, बी हॉल हो गए, एलवुड हो गए, करीम जन्नत हो गए, फिर भी सुकुमारन भी हो गए। फिर बॉलिंग में सिर्फ देखा जाएगा तो बॉलिंग में जेम्स फॉकनर और मोहम्मद आमिर, पिछले मैच में मोहम्मद आमिर को खिलाया गया था, उन्होंने एक विकेट लिया था। जेम्स फॉकनर एक ऐसे इनका बॉलर है जो प्रत्येक मैच में विकेट निकालते हैं, और इनका पास बी हॉल जो है प्रत्येक मैच में विकेट निकालते हैं। मीन्स कि देखा जाएगा कि ये एक संतुलित टीम है। मीन्स कि अगर ऊपरी क्रम में विकेट गिरेगा तो मिडिल ऑर्डर में भी है, अगर एक बॉलर पिटाएगा तो आपका छः सात बॉलर है। मीन्स कि आप समझ सकते हैं कि इनका अगर एक बॉलर भी पिटा गया तो दूसरा बॉलर उनको पूर्ति कर देते हैं कम पिटाने का, ठीक है। अब उधर देखा जाएगा तो team Abu Dhabi, team Abu Dhabi का भी स्टार्टिंग बहुत ही लाजवाब है। मीन्स कि थोड़ा सा इसका मिडिल ओवर थोड़ा सा गड़बड़ है, क्योंकि स्टार्टिंग में इनका पीठ आउट स्टार्टिंग ये भी शुरुआत बहुत अच्छा देते हैं। फिर लिविंग स्टोन, लाइव लिविंग स्टोन का देखा गया है कि बॉलिंग भी कर लेते हैं, विकेट भी पिक करते हैं, प्लस आपका जो है फर्स्ट डाउन विकेट बैटिंग करने के लिए आते हैं तो एक आध विकेट गिरता है तो उनका बैटिंग भी अच्छा होता है। क्रिस गेल, किसी किसी मैच में क्रिस गेल को खिलाया जाता है, किसी किसी मैच में क्रिस गेल को नहीं खिलाया जाता है। मेरे ख्याल से अब क्रिस गेल को रिटायरमेंट ले ही लेना चाहिए, क्योंकि अब जो इस तरह से आपका बल्लेबाजी पावर हिटर दूसरे बल्लेबाज हैं उस तरह से क्रिस गेल नहीं कर पाते हैं, तो क्रिस गेल को आपको हटा देना चाहिए। फिर आते हैं जे ओवरटन, ये ऑलराउंडर में मस्त बैटिंग करते हैं और बॉलिंग में भी विकेट एक दो विकेट पिक करते ही करते हैं। फिर कॉलिन ग्राम बहुत नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं, मीन्स कि कॉलिन ग्राम को अपनी टीम में नहीं रखिएगा। कॉलिन ग्राम एक हट गए इधर से, इधर से आप फाफ डुप्लेसिस को हटा सकते हैं। जैसे इसमें इसरू उड़ाना आपका बॉलिंग एक आध ओवर करते हैं, विकेट नहीं मिलने का चांसेस कम नहीं रहता है। फिर देखिए ये जो है बॉलिंग लाइनअप इनका बहुत लाजवाब है आपका, M D Langa, D Briggs, Fidel Edwards, Naveen ul Haq, F Farooqi. F Farooqi भी विकेट ले लेते हैं कभी कभी, नवीन उल हक, फिडेल एडवर्ड्स। मीन्स कि आपका जो है प्रत्येक बॉलर टी टेन में एक गेम में देखिएगा, टी टेन में अगर एक बैट्समैन 25-30 रन मारता है, 40-50 पॉइंट होता है, लेकिन बॉलर अगर एक विकेट पिक करता है तो ड्रीम टीम का हिस्सा बनता है, क्योंकि 10 ही ओवर का गेम है।
दस ओवर के गेम में देखिएगा विकेट गिरने का चांसेस जो है आठ और चार, मतलब बारह विकेट गिरता ही गिरता है। बारह विकेट गिरता है, उस हिसाब से आपको ऊपरी क्रम के बल्लेबाज को तो प्रत्येक को रखना होगा। अब जैसे विकेट कीपर देखिएगा तो पहला जो हम लोग का विकेट कीपर होगा दोनों होंगे, जोनाथन चार्ल्स भी होंगे, क्योंकि ऊपरी क्रम में जो विकेट कीपर बल्लेबाजी करने आते हैं उनको आप अपनी टीम में जरूर रखिएगा। पेस आर्ट दोनों बहुत ही लाजवाब बल्लेबाजी कर रहे हैं, दोनों फर्स्ट मतलब कि पहले बैटिंग करें या बाद में बैटिंग करें, दोनों का एवरेज बहुत ही अच्छा रहता है। फिर तीसरा प्लेयर पॉल स्टार्लिंग किसी किसी मैच में डाउटफुल है, किसी किसी मैच में चलते हैं, अगर पहले बैटिंग करते हैं तो आउट होने का चांसेस ज़्यादा है, बाद में बैटिंग करते हैं तो रन स्कोर करते हैं। तो पॉल स्टार्लिंग थोड़ा सा डाउटफुल है, लेकिन हजरतुल्लाह जजई बहुत ही अच्छा बैटिंग कर रहे हैं। कल के मैच में भी उन्होंने शानदार स्कोर किया था, मतलब प्रत्येक मैच में ये शानदार स्कोर कर रहे हैं। फिर जो जिसके कारण वो ड्रीम टीम का हिस्सा बनने के लायक है। फिर चौथा फर्स्ट डाउन देखिए Will Jacks, Will Jacks को भी आप रख सकते हैं क्योंकि दो बैट्समैन को रखना ही है। फिर लिविंग स्टोन, ऑलराउंडर में लिविंग स्टोन को रखना ही है आपको। फिर छठा, दो विकेट कीपर हो गए, दो विकेट कीपर हो गए तो बल्लेबाजी में दो ही है बैट्समैन है, तो बैट्समैन एक और आपको रखना पड़ेगा, वो उस तरह से खोजना पड़ेगा कौन सा बैट्समैन खेलते हैं। अगर मान लें तीन बैट्समैन नहीं खेल रहे हैं तो फिर आपको कोई ना कोई डुप्लेसिस को रखना पड़ेगा या कॉलिन इंग्राम को रखना पड़ेगा। उस तरह से आप लोग टीम मैनेजमेंट जब बनेगा, जब प्लेइंग इलेवन आएगा, टॉस हो जाएगा, उस वक्त हम लोग उसका बारे में चर्चा करेंगे। फिर तब तक हम लोग देख लेते हैं किस करते हैं। बॉलिंग में देखिए जेम्स फॉकनर विकेट लेते ही लेते हैं। सतमा, ये देखिए बी हॉल जो है प्रत्येक मैच में विकेट लिए हैं। बी हॉल का रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है, स्कोर करते हैं, बहुत ही अच्छा रन भी मारते हैं और बहुत अच्छा हमेशा प्रत्येक मैच में करीब करीब इनका एवरेज करीब करीब दो विकेट में जा रहा और ऊपर से टॉप जो विकेट टेकर में है उनमें भी बी हॉल का नाम आता है। फिर मोहम्मद आमिर को ड्रॉप कर दिएगा, एल वुड या करीम जमीन, करीम जन्नत, ये दोनों में से एक को आप रख सकते हैं। या उधर से भी बॉलिंग में देखिए M D Langa, M D Langa, D Briggs, spinner में डी ब्रिक्स प्रत्येक मैच में विकेट ली है और अभी जो है सबसे ज़्यादा विकेट टेकर में डी ब्रिक्स ही है, डी ब्रिक्स। फिर लाइविंग लिविंगस्टोन आठवां, नौवां हम लोग का देख लेते हैं एम डी लंगा या नवीन उल हक, एम डी लंगा या नवीन उल हक। थोड़ा सा कम पॉइंट का प्लेयर एम फारूकी को बहुत कम लोग लेते हैं, लेकिन एम फारूकी बहुत अच्छा बॉलिंग करके विकेट पिक करने का चांसेज है, एम फारूकी को जरूर रख लीजिएगा। एक ग्रामा प्लेयर जब बैटिंग लाइनअप आपका होगा, जे ओवरटन अगर ऑलराउंडर में खेलते हैं तो जे जे ओवरटन को भी रख सकते हैं, लेकिन पिछले मैच में उन्होंने विकेट नहीं लिया था, लेकिन उन्होंने फर्स्ट सेकंड डाउन आकर बहुत ही अच्छा बैटिंग कर लिया था मेरे ख्याल से, तो जे ओवरटन को भी रख सकते हैं। लेकिन ग्रामा प्लेयर एक अगर बैट्समैन, देखिए दो बैट्समैन हुआ है, तीसरा बैट्समैन हम लोग टीम में चूज करेंगे। जैसे कि अगर आपका डुप्लेसिस है तो डुप्लेसिस को रख लेंगे, या गेल है तो गेल को रख लेंगे, उस तरह से देखना पड़ेगा। जैसे डुप्लेसिस को है तो हम लोग डुप्लेसिस को रख लेंगे। मौका आज मेरे ख्याल से डुप्लेसिस को मौका मिल जाएगा बैटिंग करने का, डुप्लेसिस या गेल।
क्योंकि आपको तीन बल्लेबाज लेना ही है, दो विकेट कीपर हो जाएगा, तीन बल्लेबाज हो जाएंगे। और बॉलर में आपका जेम्स फॉकनर है, आपके एम डी लंगा है और एम फरूकी, तीन बॉलर भी होंगे हैं। तो आप ऑलराउंडर चार को आप रख सकते हैं, चार ऑलराउंडर या तीन ऑलराउंडर को रख सकते हैं, या विकेट कीपर में जोनाथन चार्ल्स को किसी किसी मैच में आप ड्रॉप कर सकते हैं। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि ड्रॉप नहीं करने के लिए जोनाथन चार्ल्स को, क्योंकि वो दस बीस पॉइंट देते हैं, तेज़ी से रन मारते हैं और ड्रीम टीम का हिस्सा प्रत्येक मैच में ड्रीम टीम का हिस्सा बनते हैं, किसी किसी मैच को छोड़ के, एक आध मैच को छोड़ के, लेकिन ड्रीम टीम का हिस्सा बनते हैं। अब ये टीम जो तैयार हो गया है, करीब करीब लोगों का सत्तर से अस्सी परसेंट लोगों का यही टीम होगा, आपका भी यही टीम होगा। अब इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन का बात आता है, कैप्टन वाइस कैप्टन का आता है तो देखिएगा टॉस, अगर टॉस जीत गया, मान लिया ने बीटी ने टॉस जीत लिया, तो बीटी पहले बैटिंग कर, बॉलिंग करेगी, तो बीटी का ऊपरी बल्लेबाज, ये तीन बल्लेबाज सिर्फ लीजिएगा, फिर उसके बाद फिर बॉलर, ऑलराउंडर और बॉलर लीजिएगा, फाफ डुप्लेसिस इसमें नहीं रहेंगे। अगर टैड नहीं मतलब टीम अबू धाबी टॉस जीत गया, अगर ये पहले बॉलिंग कर रहे हैं तो ऊपर के इनके तीन बल्लेबाज लीजिएगा, फिर गेल इसमें नहीं रहेंगे, इसमें आपका डुप्लेसिस आ जाएंगे, फिर इनके तीन बल्लेबाज रहेंगे, फिर इन्हीं का बॉलर तीन रहेंगे, छः हो जाएंगे, फिर आपके इधर से आपके ऑलराउंडर वगैरह आएंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन का बात आ गया तो कैप्टन वाइस कैप्टन में ऊपरी क्रम के जो भी बल्लेबाज हैं, हज़रतुल्लाह जजई को आज के मैच में कैप्टन नहीं बनाइएगा, हज़रतुल्लाह जजई पिछले मैच में बहुत अच्छा स्कोर किए थे, तो आप जो है पी साल्ट, जोनाथन चार्ल्स, हज़रतुल्लाह जजई को किसी किसी मैच में बना सकते हैं। लाइम लिविंगस्टोन बहुत लोग कैप्टन बनाएंगे, रीजन इसका है फर्स्ट डाउन बैटिंग करने के लिए आते हैं, दो बार या एक ओवर का कोटा में एक विकेट जरूर पिक करते हैं। फिर बी हॉल, बी हॉल और डी ब्रिक्स, ये दो आपके प्रमुख दावेदार हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के। डी ब्रिक्स प्रत्येक मैच में दो विकेट निकालते हैं, बी हॉल प्रत्येक मैच में दो विकेट निकालते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन एक मैच में इन दोनों को लेकर जरूर बनाइएगा, लेकिन किसी किसी मैच में Livingstone, Hazratullah Zazai, P Salt, Jonathan Charles, Jonathan Charles, Will Jacks, इस तरह से करके आप जो है टीम बनाकर कॉम्बिनेशन बना के ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों जीत सकते हैं। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन बटन को हिट करें जिससे मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पास पहुंचे। धन्यवाद।